नमस्कार, the Nagari news के खास प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं प्रियंका माथुर। मां दुर्गा की उपासना का पर्व नवरात्र पंद्रह अक्टूबर से शुरू हो चुका है। नवरात्र पर्व की तृतीया तिथि को देवी चंद्रघंटा की पूजा का विधान है। इस दिन maa chandraghanta की पूजा करने से व्यक्ति का स्वभाव सौम्य और विनम्र हो जाता है, साथ ही उनके जीवन में खुशियों का अंबार लग जाता है। शास्त्रों के अनुसार माता चंद्रघंटा का रंग सोने के समान तेजवान है। माता के तीन नेत्र और दस भुजाएं हैं। इनके प्रत्येक हाथों में कमल का पुष्प, गदा, बाण, धनुष, खड़ग, त्रिशूल, खप्पर, चक्र और अग्नि सुशोभित है। maa chandraghanta शेर पर सवार होकर आती है और हर समय युद्ध के लिए तैयार रहती है। navratri में नित्य पूजा के साथ ओम देवी चंद्रघंटई नमः मंत्र का जाप करें। इसके बाद माता को गंध, पुष्प, धूप, अक्षत, सिंदूर अर्पित करें और दूध से बनी मिठाई का भोग लगाएं। इसके बाद दुर्गा सप्तशती, दुर्गा चालीसा और आरती करें। माता चंद्रघंटा की पूजा करने से साधक के सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं और वह निर्भय व वीर बनता है। देवी की आराधना से व्यक्ति के मुख, नेत्र और काया में सकारात्मक विकास होता है। इसके साथ ही बुद्धि और ज्ञान में भी वृद्धि होती है। अब आपको बताते हैं किस रंग का इस्तेमाल करना चाहिए। देवी की पूजा के समय भूरे रंग का वस्त्र पहनना व्यक्ति के लिए बहुत फलदायी साबित होता है। साथ ही व्यक्ति स्वर्ण रंग के वस्त्र भी धारण कर सकता है। इन दोनों रंगों को इस दिन शुभ माना जाता है। इसके साथ भक्त इस दिन दूध से बने मिष्टान का भोग लगा सकते हैं। माता को शहद भी बहुत प्रिय है। प्रसाद चढ़ाने के बाद इसे स्वयं भी ग्रहण करें और दूसरों में भी बांटे। देवी को ये भोग समर्पित करने से जीवन के सभी दुखों का अंत हो जाता है। मान्यता है कि शेर पर सवार maa chandraghanta की पूजा करने से भक्तों के कष्ट हमेशा के लिए खत्म हो जाते हैं। इन्हें पूजने से मन को शक्ति, शांति और वीरता मिलती है। ज्योतिष में इसका संबंध मंगल नामक ग्रह से होता है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार maa chandraghanta के दस हाथ हैं। इनके चार हाथों में कमल का फूल, धनुष, माला और तीर है। पांचवें हाथ में अभय मुद्रा, जबकि अन्य चार हाथों में त्रिशूल, गदा, कमंडल और तलवार है। दसवां हाथ वरद मुद्रा में है। maa chandraghanta भक्तों का कल्याण करती है और उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करती है। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। उसे लाइक और शेयर जरूर करें। नमस्कार।